डेली, वीकली और मंथली rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। 11 सितंबर जब बुध वक्री हो जाएंगे तो एक दुर्लभ संयोग बनेगा। दुर्लभ संयोग ऐसे क्योंकि हर जातक की कुंडली में एक ऐसा भाव बनेगा जिस पर तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव रहेगा। कैसे? वह जो भाव होगा वहां पे बृहस्पति बैठे होंगे, शनि महाराज की दृष्टि होगी और बुध महाराज की भी दृष्टि होगी और तीनों ग्रह वक्री होंगे। ये दुर्लभ संयोग होता है। वक्री ग्रह बहुत स्ट्रांग ग्रह होता है, जीवन बदल देता है। अब जब बुध 11 सितंबर से लेकर 2 अक्टूबर तक वक्री रहेंगे तो ये जो 20 दिनों का समय है हर जातक के जीवन में बहुत बदलाव लाने वाला है। डिपेंड ये करेगा कि उस जातक की कुंडली में वो कौन सा भाव है जो इन तीन वक्री ग्रहों यानी कि रेट्रोग्रेड प्लैनेट्स के द्वारा अफेक्टेड हो रहा है, प्रभावित हो रहा है। तो इसी पर ये rashifal रहेगा। कहाँ से देखें rashifal? देखिए, जो सामान्य विश्लेषण होता है ये आप लग्न से भी देख सकते हैं, राशि से भी देख सकते हैं। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको रिजल्ट कहाँ से ज़्यादा अच्छे प्राप्त हो सकते हैं। जिनको लग्न और राशि के बारे में पता है क्या डिफरेंस होता है, जो थोड़े Jyotish के जिज्ञासु होते हैं वो दोनों को मिला जुला के भी देख सकते हैं। हर लग्न के साथ उपाय भी अवश्य बताऊंगा। तो आइए शुरुआत करते हैं इस rashifal का, हमेशा की तरह मेष के साथ। शुरुआत करेंगे मेष के साथ। आपके लिए आपकी राशि से या लग्न से 12वें स्थान में बृहस्पति हैं जो वक्री हैं। उन पर शनि महाराज की दृष्टि पड़ रही है तीसरी, जो कि खुद वक्री हैं। और 11 तारीख को जब बुध वक्री हो जाएंगे तो उनकी दृष्टि भी सीधा आपके 12वें स्थान पर पड़ेगी, यानी कि पाइसेस पर, meen Rashi पर, आपके लग्न से 12वां स्थान, यानी कि 12वां भाव एक्टिवेट हो रहा है, सुपर एक्टिवेट हो रहा है। तो इसका आपके जीवन पर क्या-क्या असर पड़ सकता है? सबसे पहले 12वां स्थान है। जो लोग देश से बाहर जाने का प्रयत्न कर रहे थे उनके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट इस समय में आ सकते हैं, क्योंकि कौन सा स्थान एक्टिवेटेड है? 12वां स्थान। अब कौन-कौन जा सकता है बाहर? क्योंकि शनि महाराज 10वें स्थान से बैठकर देख रहे हैं, यानी कि जो लोग करियर, जॉब आदि के लिए बाहर जाना चाहते थे उनको बहुत सुनहरा मौका इस 20 दिन के कालखंड में प्राप्त हो सकता है।
इसके साथ ही जो लोग बाहर से संबंधित कुछ कार्य करते हैं एमएनसी आदि में, और उनकी प्रमोशन अटकी हुई थी, तो उनके लिए भी ये जो समय है बहुत अच्छा है। प्रमोशन अटकी हुई थी और उनको आगे बढ़ने का चांस इसलिए मिल सकता है क्योंकि अगेन शनि देव ही जो दसवें स्थान में बैठे हैं और सस नाम का महापुरुष योग बना रहे हैं, उनकी तीसरी दृष्टि रहेगी। यानी कि प्रयास कर रहे थे लेकिन सफलता नहीं मिल रही थी, ये 20 दिनों में आगे बढ़ने का आपको मौका प्राप्त हो सकता है। सबसे पहली अच्छी बात तो यही है। दूसरा, बारहवां स्थान है, मेष लग्न या राशि के जातकों के खर्चे कंट्रोल नहीं होते। ये जो 20 दिन है आपके खर्चे कंट्रोल होंगे और आप बहुत हद तक सेविंग भी कर पाएंगे। शनि महाराज की दृष्टि बनी रहेगी और शनि महाराज क्योंकि आपके लाभ स्थान के भी स्वामी हैं, यानी कि अचानक से आपको कई जगहों से लाभ भी प्राप्त हो सकता है। ऐसा पैसा वापस आ सकता है जिसके आने की उम्मीद बहुत कम थी और आप खुद ही हार चुके थे कि भाई अब ये पैसा वापस आने से रहा, तो उनके लिए ये बहुत अच्छा रहेगा। अब देखिए, बृहस्पति और बुध एक दूसरे को देखेंगे, यानी कि वह स्टूडेंट्स जिनकी जॉब नहीं लग रही थी बहुत समय से, वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के थ्रू हो या नॉर्मली जो अनएम्प्लॉयड थे बहुत समय से, उनके लिए भी ये 20 दिनों का समय बहुत अच्छा है। आगे बढ़ने का आपको चांस मिल सकता है क्योंकि बुध आपके अर्थ त्रिकोण में बैठकर बृहस्पति पर दृष्टि डाल रहे हैं। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है ये तीन ग्रहों का जो वक्री होना है, इसका प्रभाव आपके जीवन पर। जहाँ तक इसकी लव लाइफ और मैरिड लाइफ की बात है, देखिए लव लाइफ पर इसका इम्पैक्ट थोड़ा नेगेटिव पड़ सकता है। क्यों? क्योंकि आप दोनों के बीच में कम्युनिकेशन बहुत ख़राब हो जाएगा कुछ दिनों के लिए। जहाँ तक मैरिड लाइफ की बात है, जिन लोगों की शादी एकदम ख़त्म होने के कगार पे आ गई थी कि अब और मौका नहीं दिया जा सकता, उनके लिए 20 दिन बहुत महत्वपूर्ण है। भाग्य एक मौका अवश्य देगा क्योंकि बृहस्पति यहाँ पे इन्वॉल्व हो गए हैं, वो हमेशा आपका अच्छा चाहते हैं, तो वो यहाँ पे इन्वॉल्व हो गए, मतलब कि उनको एक मौका अवश्य मिल सकता है अपनी शादीशुदा लाइफ को बचाने का। तो ओवरऑल तो आपके लिए बहुत अच्छा ये दिख रहा है। जो लोग लंबी दूरी की यात्रा करना चाहते थे उनको भी अचानक से कुछ अच्छा न्यूज़ इस 20 दिन के कालखंड में प्राप्त हो सकता है। बहुत पॉजिटिव है इन तीन ग्रहों का आपके जीवन पर प्रभाव। हिम्मत आपकी बढ़ेगी और जो साहस नहीं दिखा पा रहे थे बहुत समय से, वो साहस भी आपके अंदर वापस आ जाएगा क्योंकि तीसरे भाव के स्वामी बुध की भी दृष्टि बनी रहेगी बृहस्पति पे। तो आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है ये तीन ग्रहों का वक्री होना, तीन ग्रहों की तिकड़ी आपका काम बनाते हुए दिख रही है। इस समय का लाभ उठाने के लिए आपको क्या करना है? आपको केवल महादेव का ध्यान करके शिवलिंग का दूध और शहद दोनों को मिला के अभिषेक करना है। आपके लिए 20 दिन बहुत अच्छे जाएंगे। आते हैं टॉरस यानी कि वृषभ की तरफ। आपके लिए तीन वक्री ग्रहों का जो प्रभाव पड़ेगा वो पड़ेगा आपके ग्यारहवें स्थान पर, यानी कि लाभ स्थान पर। क्यों? क्योंकि बृहस्पति बैठे हैं वहां पर, बुध की दृष्टि होगी जो वक्री हो जाएंगे ग्यारह तारीख को, और शनि देव की दृष्टि ऑलरेडी पड़ रही थी, तो तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव लाभ स्थान पर। अब लाभ स्थान है तो आपको क्या देके जाएगा? वो लाभ ही देके जाएगा। अब ये लाभ कौन से होंगे? कई बार जीवन में ऐसा होता है कि अपॉर्चुनिटीज़ जीवन हमारे हाथ से निकल जाती है, वो कोई जॉब हो, पैसा हो, कोई ऑफ़र हो, ये सारे ऑफ़र आपको वापस प्राप्त हो सकते हैं इस 20 दिन के कालखंड में, क्योंकि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है। ये इच्छा पूर्ति का स्थान है, यानी कि आपकी ऐसी इच्छाएं जो पूरी नहीं हो रही थी लंबे समय से, वो इस 20 दिन के समय में बहुत आराम से पूरी हो सकती हैं, क्योंकि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है। यानी कि यदि ये होना होगा तो बहुत अचानक से होगा, बहुत जल्दी होगा, इसमें अब ज़्यादा विघ्न नहीं आने वाले। शनि देव की दृष्टि है जो कि भाग्य स्थान के स्वामी हैं और लाभ स्थान को देख रहे हैं, उनको साथ मिल रहा है बुध का जो पंचम के स्वामी है। ध्यान देखिए, ध्यान दीजिए यहाँ पे पंचम भाव नवम भाव दोनों का साथ मिल रहा है, दोनों ही त्रिकोण स्थान है और दोनों का साथ कहाँ मिल रहा है? लाभ स्थान पर, यानी कि भाग्य पूरा साथ देने वाला है आपका लाभ अर्जित करने के लिए। ये समय बहुत महत्वपूर्ण है, इसका पूरा का पूरा लाभ उठाइएगा। करियर में आगे बढ़ने की अचानक से अपॉर्चुनिटी प्राप्त हो सकती है, क्योंकि शनि देव जो देख रहे हैं वो दसवें भाव के भी स्वामी है, और क्योंकि बुध का साथ भी मिल रहा है, यानी कि कलीग्स के द्वारा भी जो उत्पन्न की गई प्रॉब्लम्स थी वो अब इस समय में आपको ज़्यादा परेशान नहीं करने वाली। तो ओवरऑल सही है। स्टूडेंट्स, जो अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए भी वही कहूँगा हाथ से निकल गई थी वो दोबारा आ सकती है। जहाँ तक रिलेशनशिप या मैरिड लाइफ की बात है, आपके लिए मिला जुला सा प्रभाव दिख रहा है। ज़्यादा बोलने से बचिएगा वरना दोनों में ही प्रॉब्लम्स खड़ी हो सकती हैं। सेहत के हिसाब से क्योंकि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव हो रहा है तो लोअर बॉडी में अचानक से कोई प्रॉब्लम हो सकती है। उपाय आपके लिए क्या है? आपको महादेव का दही से अभिषेक करना है और ओम भैरवाय नमः मंत्र का आपको एक सौ आठ बार जाप करना है। हैं जेमिनाई यानी कि मिथुन की तरफ। आपके लिए कौन सा भाव सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है? आपके लिए आपका दसवां स्थान जहाँ पे पड़ती है meen Rashi, क्योंकि बृहस्पति वहाँ पे बैठे हैं, बुध की दृष्टि, शनि की दृष्टि और तीनों ही ग्रह वक्री हैं, यानी कि दसवें भाव पर तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव।
सबसे पहला, करियर में जो अपॉर्चुनिटीज़ रुक रही थी, डिले हो रही थी, टल रही थी, इन सब में कुछ अच्छा देखने को मिल सकता है। नई अपॉर्चुनिटी अचानक से आ सकती है। आपने जॉब चेंज के लिए अप्लाई किया हुआ था, बात हो गई थी, सब कुछ हो गया, ऑफ़र लेटर नहीं आ रहा था। इन 20 दिनों में अचानक से ऑफ़र लेटर भी आ सकता है। नई जॉब अपॉर्चुनिटीज़ तो आएंगी ही, और हो सकता है आप अपनी जॉब की प्रोफाइल को चेंज करने के बारे में सोच रहे थे। कई लोग होते हैं ऐसे जो मिडल ऑफ द करियर या मिडल नहीं, शुरुआत करियर के हो चुकी है, उसके कुछ सालों बाद कुछ चेंज करना चाहते हैं अपने करियर में, अपना पोर्टफोलियो, अपना प्रोफाइल सब कुछ चेंज करना चाहते हैं। उनको भी इस 20 दिनों में कोई बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी प्राप्त हो सकती है। तो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट तो इसका आपके करियर पे, कार्यक्षेत्र पे जाएगा, क्योंकि ये 10वां स्थान है और सप्तम से चौथा है, यानी कि जो लोग बिजनेस करते हैं, स्पेशली फैमिली बिजनेस, उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। क्योंकि 10वें स्थान पर शनि महाराज की दृष्टि है जो अष्टम के स्वामी हैं और विपरीत राजयोग बना रहे हैं, यानी कि ये जो 20 दिन है ये बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान आपके करियर को आगे बढ़ाने में दे सकते हैं। जैसा मैं अपॉर्चुनिटीज़ की बात कर चुका हूँ, अष्टम का क्योंकि यहाँ पे रोल आ गया, यानी कि जो भी अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी वो अचानक से आएंगी, ये आपके ऊपर है आप उन अपॉर्चुनिटीज़ का कितना लाभ उठाएंगे। क्योंकि शनिदेव भाग्य स्थान के भी स्वामी हैं, यानी कि करियर में भाग्य का साथ भी आपको अवश्य प्राप्त होगा। लेकिन क्योंकि बुध की दृष्टि है और बुध वक्री हैं, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, हो सकता है आपका ध्यान ना लगे और आपके सामने से कोई अपॉर्चुनिटी निकल के चली जाए। तो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट तो इसका आपके करियर पर ही पड़ेगा। अच्छा समय है, इसका लाभ उठाइएगा। लव लाइफ, मैरिड लाइफ पर इसका कोई ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ने वाला, वो तो बुध वक्री होंगे तो उसका तो मैं बता ही चुका हूँ। लेकिन क्योंकि तीन ग्रहों का प्रभाव 10वें स्थान पे है तो लव लाइफ, मैरिड लाइफ पर ज़्यादा कुछ प्रभाव नहीं पड़ेगा। हाँ, ईगो क्लैशेस थोड़े आप दोनों के बीच में हो सकते हैं। वह स्टूडेंट्स जो बहुत लंबे समय से अनएम्प्लॉयड थे उनको कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, और वह स्टूडेंट्स जो इंटर्नशिप ढूंढ रहे थे, ट्रेनिंग, इंटर्नशिप, उनके लिए भी ये 20 दिन बहुत महत्वपूर्ण हो सकते हैं। तो ओवरऑल तो अच्छा दिख रहा है। जहाँ तक सेहत की बात है, हाँ, यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ सकती है। अचानक से आपको लोअर बैक या लोअर बॉडी में कोई प्रॉब्लम आ सकती है, और जिनको रेस्पिरेटरी इश्यूज़ हैं ये 20 दिन आपके लिए बहुत भारी जाने वाले हैं। उपाय क्या करना है, आपको शिवलिंग पर चंदन का विलेपन करना है और उसके बाद गंगा जल से शिवलिंग का स्नान करा के वहाँ बैठकर ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना है। चलते हैं कैंसर यानी कि कर्क की तरफ। आपके लिए जो स्थान सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है वो है आपका भाग्य स्थान यानी कि नाइन्थ हाउस। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बृहस्पति बैठे हुए हैं, वक्री हैं, एक वक्री ग्रह का प्रभाव, बुध की दृष्टि है वो भी वक्री हो जाएंगे 11 तारीख को, उनका प्रभाव, और शनि देव की तीसरी दृष्टि है वो भी वक्री है। तीन ग्रहों का प्रभाव जो वक्री है, रेट्रोग्रेड है नाइन्थ हाउस पे, यानी कि भाग्य जो बहुत समय से सोया पड़ा था वो अचानक से साथ देगा। ये उन लोगों के लिए कह रहा हूँ जिनका भाग्य साथ देना बंद ही कर दिया था जिसने, उनके लिए ये 20 दिन बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि कई जगह पर भाग्य आपका साथ अवश्य देगा। और जिनका ऑलरेडी भाग्य साथ दे रहा था, जिनका समय दिन की दशा अंतर्दशा अच्छी चल रही थी, उनके लिए तो ये बहुत ही स्वर्णिम अवसर हो सकता है अपने जीवन को आगे लेके जाने के लिए। अपॉर्चुनिटीज़ हो, पैसा हो, संपदा हो, रिकॉग्निशन हो, मान सम्मान हो, पॉपुलैरिटी हो, हर चीज़ के लिए ये समय बहुत अच्छा है आपके लिए। ये समय आपके पिताजी के लिए भी अच्छा होगा, उनको भौतिक सुखों की प्राप्ति हो सकती है, लेकिन ये उनकी सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा। तो यदि उनको ऑलरेडी कोई प्रॉब्लम चल रही है, स्पेशली लिवर संबंधित, डायबिटीज़ संबंधित, नसों से संबंधित, तो उनको बोलिएगा कि थोड़ा सा अपना ध्यान दें। अपने बॉसेस से इस समय थोड़ा बना के रखिएगा, क्योंकि ये समय थोड़ा सेंसिटिव रहेगा। आपके साथ तो सब कुछ अच्छा हो रहा होगा, लेकिन हो सकता है बॉसेस के साथ क्लैशेस हो जाए, जिसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। ओवरऑल मैं कहूँ तो ये समय बहुत लाभकारी है। इस लाभकारी समय का लाभ आपको उठाना है। लाभ कैसे उठाएंगे? प्रयत्न करके। अपना फोकस उस चीज़ पे लगाइएगा जो आपके जीवन में सबसे महत्वपूर्ण स्थान लेती है। वो करियर हो, बिजनेस हो, स्टडीज़ हो, जो भी हो, पैसा हो। बिजनेस पे भी इसका बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ रहा है, क्योंकि सप्तम स्थान में बैठे शनि की दृष्टि यहाँ पे रहेगी, तो बिजनेस में भी आगे बढ़ने के आपको मौके अवश्य प्राप्त हो सकते हैं। क्योंकि बुध तीसरे भाव में है, तो ये समय आपके भाई के लिए भी या भाई बहनों के लिए भी अच्छा रहेगा। ओवरऑल आपके घर में पैसा आता हुआ दिख रहा है, वो आपके थ्रू हो, आपके पिताजी के थ्रू हो या आपके भाई बहनों के थ्रू हो। कुटुंब में पैसा आएगा, घर में पैसा आएगा। अत्यंत लाभकारी समय है, इसको हाथ से जाने मत दीजिएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, गले में बहुत प्रॉब्लम होगी, गले के रोग तंग करेंगे, थायराइड की प्रॉब्लम है, दिक्कत बढ़ेगी, टॉन्सिल्स की प्रॉब्लम बढ़ सकती है। उपाय क्या करना है? आपको शिवलिंग का किसी भी ऋतुफल के रस से अभिषेक करना है और फिर वहाँ बैठकर आपको ओम नीलकंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। लियो यानी कि सिंह की तरफ आपके लिए जो भाव सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है वो है आपका आठवां स्थान, क्योंकि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव यहीं पर रहेगा। बृहस्पति वक्री चल रहे थे, शनिदेव वक्री चल रहे थे, बृहस्पति अष्टम में बैठे थे, शनिदेव की दृष्टि थी अष्टम पे। अब बुध जो कि 11 को वक्री हो जाएंगे, उनकी दृष्टि भी आ जाएगी।
आठवें भाव को ये कह देना कि ये सिर्फ नेगेटिव भाव है, नेगेटिव घर है, सबसे गलत चीज़ होती है। मैं कई बार बता चुका हूँ, कोई भी हाउस पूरा पॉजिटिव पूरा नेगेटिव नहीं होता। अष्टम स्थान जहाँ अनिश्चितताओं का स्थान है, इसके बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट्स भी होते हैं। अब अनिश्चितताओं के स्थान में तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है, यानी कि ये उल्टा करेगा जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं उससे। जहाँ पे अनिश्चितता चल रही थी जीवन में, जहाँ पे अनसर्टेनिटी चल रही थी जीवन में, वहाँ पर उस अनसर्टेनिटी में कमी आएगी, स्टेबिलिटी आएगी, जो प्रॉब्लम्स चल रही थी वो दूर होंगी। अब ये मत भूलिए कि यहाँ पे दो ग्रह वक्री तो हैं, तीन ग्रह वक्री हैं और दो ग्रह विपरीत राजयोग बना रहे हैं, यानी कि बृहस्पति और शनि, और तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव आ गया। इससे अच्छा आपको क्या चाहिए? ये 20 दिन आपके जीवन में बहुत बदलाव ला सकते हैं। वह काम जो कई समय से अटक रहे हैं उनको पूरा करने का प्रयास कीजिए, वो कार्य आपके पूरे हो सकते हैं। क्योंकि अष्टम भाव यहाँ पे प्रभावित हो रहा है तो सीधा द्वितीय स्थान भी प्रभावित होगा, क्योंकि अष्टम से सीधा पड़ता है, यानी कि अचानक से धन के सोर्सेस आपके बनेंगे और बुध जो ऑलरेडी वहाँ बैठे हैं उनकी दृष्टि भी अष्टम पे होगी। तो आपके लिए ये जो समय है 20 दिन का बहुत अच्छा दिख रहा है। अनिश्चितताओं में से अपने लिए कुछ बहुत बेहतर निकाल कर लेके आ पाएंगे। लव लाइफ, मैरिड लाइफ से इम्पैक्ट इसी तरह से हो सकती है कि यदि वाणी पर कंट्रोल नहीं रहा तो प्रॉब्लम होगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, आपके लिए भी ये बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि अचानक से चीज़ें आपके फेवर में इस 20 दिनों के समय में जा सकती है। जहाँ तक सेहत की बात है, सर पे कोई चोट लग सकती है अचानक से और सर से संबंधित कोई प्रॉब्लम तंग कर सकती है, आंखों की प्रॉब्लम भी तंग कर सकती है। इन सब चीज़ों का ध्यान देना है। उपाय क्या करना है आपको? शिवलिंग का शहद से अभिषेक करना है और फिर उसके बाद आपको महामृत्युंजय मंत्र का 108 बार जाप करना है। हैं कन्या यानी कि वर्गों की तरफ। आपके लिए जो भाव सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है वो है आपका सप्तम स्थान, क्योंकि यहाँ पे बृहस्पति बैठेंगे, बुध की दृष्टि रहेगी जो वक्री हो जाएंगे 11 को, और शनिदेव की दृष्टि ऑलरेडी चल रही है, वो भी वक्री है। सप्तम स्थान सबसे पहली चीज़, क्योंकि ये शादी का स्थान है, तो जिन लोगों की शादी टल रही थी, तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है, यानी कि अचानक से या तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, जिनका रिश्ता नहीं मिल रहा था, बात नहीं बन रही थी, उनको रिश्ता प्राप्त हो जाएगा, रिश्ता मिल जाएगा। शादी के संबंध में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही थी वो बहुत हद तक अब आपकी दूर हो सकती है इस 20 दिन के समय में। ऑलरेडी यहाँ पे बृहस्पति थे जो सातवें स्थान के स्वामी है, लेकिन वो वक्री चल रहे थे तो उसमें डिले हो सकता है। अब जब तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव इस भाव पर आ जाएगा, यानी कि सातवें घर पे, यानी कि अब ये भाव बहुत एक्टिवेट हो गया है, बहुत स्ट्रांग हो गया है।
जो भी प्रयास आपको करने हैं इस 20 दिन के समय में कीजिएगा। आपकी शादी की बात जहां भी अटक रही थी वो पूरी हो सकती है, क्योंकि लग्न के स्वामी की भी दृष्टि है तो ये चीज़ और, यानी कि बुध की दृष्टि भी रहेगी तो ये चीज़ और प्रबल हो जाएगी। इसके बाद ये सातवां स्थान बिजनेस के लिए है। जो बिजनेस करते हैं उनके लिए भी बहुत लाभकारी समय दिख रहा है। जो लोग सोशल लाइफ, पब्लिक लाइफ से जुड़ा कुछ कार्य करते हैं, पॉलिटिक्स में हैं, पब्लिक स्पीकर हैं, उनको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। उनका नाम हो सकता है, रिकग्निशन उनका बढ़ सकता है, पॉपुलैरिटी अचानक से बढ़ सकती है। लेकिन जब तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव सप्तम पे होता है तो एक और चीज़ हो सकती है कि यदि आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं तो कोई ना कोई आपके पीठ पीछे खंजर मारेगा और वो व्यक्ति वही होगा जो आपको जानता है, जिससे आप परिचित हैं, आपका अपना। तो थोड़ा सा सचेत होकर रहिएगा। पीठ पीछे वार आपके साथ हो सकता है। इस 20 दिन के कालखंड में थोड़ा सा अपने आप को बचा के रखिएगा। लव लाइफ, मैरिड लाइफ पर थोड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है क्योंकि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है। तो ऐसी बातें होंगी जिनका कोई मतलब नहीं होगा और उन बिन मतलब की बातों पे भी आप दोनों की बहस हो सकती है। क्योंकि शनिदेव पंचम के स्वामी है तो स्टूडेंट्स के लिए भी ये समय ठीक है। जो स्टूडेंट्स देश से बाहर जाने का प्रयत्न कर रहे थे उनके लिए अचानक से कुछ अच्छी अपॉर्चुनिटी आ सकती है। तो ओवरऑल ये आपके लिए अच्छा ही दिख रहा है। हाँ, सेहत पर नेगेटिव इम्पैक्ट रहेगा क्योंकि लग्न और लग्न के स्वामी इन्वॉल्व हो गए तो नसों की प्रॉब्लम, लिवर की प्रॉब्लम, इंटेस्टाइन से जुड़ी प्रॉब्लम्स तंग कर सकती हैं। यदि ऑलरेडी ये प्रॉब्लम चल रही थी तो और बढ़ सकती हैं। आपको उपाय क्या करना है? आपको शिवलिंग का शुद्ध गाय के दूध से अभिषेक करना है और उसके बाद आपको शिव चालीसा का दो बार पाठ करना है। तुला यानी कि लिब्रा की तरफ आपके लिए जो भाव सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है वो है आपका छठा स्थान। क्यों? यहाँ पे बृहस्पति ऑलरेडी थे, वक्री थे, शनिदेव की दृष्टि थी, वो वक्री थे। अब बुध भी वक्री हो जाएंगे तो तीन ग्रहों का प्रभाव हो जाएगा। छठा भाव रोग रिपु ऋण का भाव। अब जब ये नेगेटिवली इफेक्ट होता है यानी कि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव होता है तो ये अच्छे रिजल्ट देने लग जाता है। नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव, ये जो मैथ्स की मैथ्स का फॉर्मूला है ये कभी-कभी एस्ट्रोलॉजी में भी बहुत एप्ट बैठता है और यहाँ पे भी आपके लिए बहुत अच्छा बैठ रहा है क्योंकि छठा भाव तीन वक्री ग्रहों के प्रभाव में आ रहा है, यानी कि रोग रिपु ऋण का भाव, रोग से मुक्ति, दुश्मनों पर विजय और कोई ऋण चल रहा था उसमें से भी आप निकल सकते हैं या बहुत हद तक उसकी जो प्रॉब्लम चल रही थी वो सॉल्व हो सकती है।
अदालती कार्रवाई चल रही थी तो आपके फेवर में रिजल्ट आ सकता है या चीज़ें आपके फेवर में जाएंगी। जब बुध बारहवें में होते हैं तो भी अच्छा होता है और इस समय बुध आपके लिए बारहवें में ही बैठे हैं और उनकी दृष्टि छठे में है, यानी कि डॉक्यूमेंटेशन, अदालती कार्रवाई, एडवोकेट्स, ये सब चीज़ें इन्वॉल्व होंगी और ये सब चीज़ें यदि चल रही हैं लाइफ में तो आपके पक्ष में सब कुछ जाता हुआ दिख रहा है। रोग की बात करी थी मैंने, यानी कि कोई ऐसी बीमारी चल रही थी जो ठीक नहीं हो रही थी, वो अब ठीक हो सकती है, उससे रिकवरी हो सकती है आपकी। कोई भी आपको इस समय में डोमिनेट करने की कोशिश करेगा वो आपसे हारेगा ही। आपसे उलझना इस 20 दिन के समय में हर व्यक्ति पर भारी ही पड़ेगा, क्योंकि आपका छठा स्थान बहुत एक्टिवेटेड है। अब यहाँ पे बृहस्पति हैं जो विपरीत राजयोग भी बना रहे हैं, तो ये भी आपके लिए अच्छा है, यानी कि अपनी सूझबूझ से अपने अटके हुए काम, अपने रुके हुए काम आप पूरे कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे पंचम भाव के स्वामी जो शनि हैं उनकी भी दृष्टि रहेगी और वो चौथे स्थान में बैठे हैं, यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी इस समय अच्छा ही रहेगा। लव लाइफ, मैरिड लाइफ पर इसका थोड़ा बहुत इम्पैक्ट हो सकता है, छोटी-छोटी उलझनें होंगी जिस पर लड़ाइयाँ हो सकती हैं, झगड़े हो सकते हैं। ओवरऑल आपके लिए सकारात्मक ही दिख रहा है ये जो तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है छठे स्थान पर। जहाँ तक कोई डिजीज़ की बात है, कोई रोग की बात है, अब रोग रिपोर्ट इनका स्थान है, यहाँ पे बैठे हैं तो अच्छे रिजल्ट तो देंगे, लेकिन हाँ डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स आपको बहुत रहेंगे और जिनको डायबिटीज़ है उनको तो खास ध्यान इस समय में रखना है। तो अच्छा प्रभाव रहेगा। इसको और अच्छा करने के लिए क्या करना है, आपको शिवलिंग पर थोड़ा चंदन का तेल अर्पित करना है और फिर उनके सामने बैठकर, यानी कि महादेव के सामने बैठकर शिव पंचाक्षर स्तोत्र का एक बार पाठ करना है या उसको एक बार सुनना है। तो है स्कॉर्पियो यानी कि वृश्चिक की तरफ। आपके लिए कौन सा भाव सबसे ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है? वो हो रहा है पंचम स्थान, पांचवा स्थान। क्यों? यहाँ पे बृहस्पति वक्री थे, शनिदेव की दृष्टि थी, वक्री चल रहे थे, बुध वक्री हो जाएंगे ग्यारह को, यानी कि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव पंचम स्थान पर। ये पंचम स्थान है, ये आपका त्रिकोण स्थान है, लक्ष्मी स्थान है। सबसे पहले तो क्योंकि नवम से नवम है, यानी कि भाग्य यहाँ से भी मिलता है, भाग्य का साथ आपको प्राप्त होगा। क्रिएटिविटी का स्थान है तो क्रिएटिव आप रहेंगे। जो लोग क्रिएटिव फील्ड से जुड़ा कुछ कार्य करते थे बहुत अच्छा करेंगे। बहुत ज़्यादा सोच विचार करते हैं vrishchik Rashi या वृश्चिक लग्न के जातक, किसी चीज़ में घुस जाते हैं, इनको रिसर्च करना बहुत अच्छा लगता है, इनको नई चीज़ें खोजना बहुत अच्छा लगता है और ऐसे व्यक्तित्व के लोगों के लिए ये बीस दिन का समय बहुत अच्छा है, क्योंकि पंचम स्थान है, आपके बच्चों को कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है, आपके बच्चे जीवन में आगे बढ़ सकते हैं, आपके बच्चों के साथ संबंध यदि बिगड़ गए थे तो भी कुछ अच्छा इसमें प्राप्त हो सकता है, कुछ ना कुछ चीज़ें सुलझ सकती हैं।
क्योंकि ये पंचम स्थान है, शेयर मार्केट, स्पेकुलेशन आदि भी यहाँ से देखा जाता है। तो अब देखिए यहाँ पे मैं ये नहीं कह रहा कि पूरा समय आप बहुत प्रॉफिट कमाएंगे, लेकिन हाँ ज़्यादातर प्रॉफिट आपको हो सकता है। लेकिन क्योंकि तीन वक्री ग्रहों का भी प्रभाव है तो ओवर एक्साइटमेंट भी हो सकती है, क्योंकि ऊर्जा ज़्यादा होती है वक्री ग्रहों में, स्ट्रांग हो जाते हैं, पावरफुल हो जाते हैं। तो हो सकता है कि आपको अचानक से पैसा प्राप्त हो जाए शेयर मार्केट, बाकी जितनी भी स्पेकुलेटिव चीज़ें होती हैं उनसे, उस चक्कर में ज़्यादा पैसा भी लगा देंगे और फिर नुकसान हो सकता है। तो सीमित होकर लिमिट्स में अपने पैसा लगाएं तो आपको कुछ ना कुछ प्राप्त होगा। जो लोग जॉब करते थे उनके लिए समय अच्छा नहीं है, करते हैं जिन उनके लिए समय अच्छा नहीं है, क्योंकि ये जो भाव एक्टिवेट हो रहा है वो दसवें से अष्टम भाव है, यानी कि लग्न से पंचम है लेकिन दसवें से अष्टम है। करियर में बहुत सारी अनिश्चितता आती हुई दिख रही है, करियर में अनसर्टेनिटी रहेगी इन 20 दिनों में। लेकिन जो लोग बिजनेस करते हैं कंपैरेटिवली अच्छा रहेगा, क्योंकि सप्तम से ग्यारहवें में ये हो रहा है, यानी कि बिजनेस में अचानक से लाभ की प्राप्ति हो सकती है। लव लाइफ के लिए मिला जुला सा प्रभाव रहेगा, अनिश्चितता बहुत रहने वाली है, समझ ही नहीं आएगा कि हो क्या रहा है। मैरिड लाइफ पर इसका थोड़ा बहुत अच्छा इम्पैक्ट पड़ सकता है। स्टूडेंट्स के लिए तो अच्छा ही रहेगा, क्योंकि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है, आगे बढ़ने के मौके आपको प्राप्त होंगे। जहाँ तक सेहत की बात है, इंटेस्टाइन से जुड़ी प्रॉब्लम, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स, ये सब बहुत तंग करेगी। आपके लिए उपाय क्या है क्या है? आपको महादेव पर यानी कि शिवलिंग पर पंचामृत से अभिषेक करना है और फिर महादेव के सामने ही बैठकर आपको एक बार उनकी आरती करनी है। धनु यानी कि सेजिटेरियस की तरफ आपके लिए जो भाव एक्टिवेट हो रहा है बहुत ज़्यादा वो है चौथा स्थान, क्योंकि बृहस्पति वक्री बैठे हैं, शनि जो वक्री चल रहे थे उनकी दृष्टि है, और बुध जो वक्री हो जाएंगे उनकी दृष्टि बन जाएगी। उनकी ऑलरेडी दृष्टि है, लेकिन वो वक्री जो दृष्टि है वो 11 तारीख से चालू होगी, यानी कि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव चौथे स्थान पर। चौथा स्थान क्या है? आपके इमोशंस का स्थान है। अगर इमोशनली अप्स एंड डाउन चल रहे थे जीवन में तो दूर हो सकते हैं, क्योंकि वक्री ग्रह स्ट्रांग बनाते हैं। कोई भी इमोशनल प्रॉब्लम आ रही है उसको आप अच्छी तरह से हैंडल कर पाएंगे। इसके साथ ही जो चौथा स्थान है माता का स्थान है। माता जी की सेहत खराब हो रही थी, प्रॉब्लम्स आ रही थी, वो दूर हो सकती है। ये स्थान प्रॉपर्टी का है, घर का है। अगर घर खरीदना चाह रहे थे, नहीं बात बन रही थी, बजट नहीं बन रहा था, आ, मन की प्रॉपर्टी नहीं मिल रही थी, लोकेशन नहीं मिल रही थी, पेपर्स पूरे नहीं थे, लोन्स नहीं मिल रहे थे, जो भी चल रहा था, वो सारी प्रॉब्लम्स भी इस 20 दिनों में बहुत हद तक सॉल्व हो सकती है। तो इन सब चीज़ों के लिए तो बहुत अच्छा है। और इसके साथ ही ये व्हीकल के लिए भी देखा जाता है। मन पसंदीदा गाड़ी खरीदना चाह रहे थे, मॉडल नहीं मिल रहा था पसंदीदा, या बजट नहीं बैठ रहा था वहाँ पे भी, तो ये 20 दिनों में उन चीज़ों के संबंध में भी कुछ अच्छा हो सकता है। तो यहाँ पे तो बहुत अच्छी रिजल्ट, अच्छे रिजल्ट आपको मिलते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि दसवें स्थान में बैठे दसवें स्थान के स्वामी बुध की दृष्टि भी रहेगी और उनकी दृष्टि रहेगी लग्न के स्वामी बृहस्पति पर, और ये दोनों ऑलरेडी महापुरुष योग बना रहे हैं, यानी कि बृहस्पति बना रहे हैं हंस नाम का महापुरुष और बुध बना रहे हैं भद्र नाम का महापुरुष योग। तो ये साफ बता रहा है कि करियर में भी आगे बढ़ेंगे और फैमिली लाइफ में भी आगे बढ़ेंगे, प्रॉपर्टी भी प्राप्त कर सकते हैं और करियर में प्रमोशन भी प्राप्त कर सकते हैं। तो भौतिक जीवन के लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। लेकिन हाँ, एक चीज़ कहूँगा कि इस भागा दौड़ में कहीं ना कहीं आप अपने आप को भूल जाएंगे। इस समय आपका जीवन इतना व्यस्त रहने वाला है कि अपने लिए ही समय नहीं मिलेगा और कभी-कभी मेंटली इतना एग्जॉस्टेड हो जाएंगे कि आपको समझ ही नहीं आएगा कि जीवन किस डायरेक्शन में जा रहा है। मेंटली कभी-कभी ब्लॉक्ड हो जाएंगे, तो वहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अदरवाइज़ तो बहुत कुछ प्राप्त कर सकते हैं आप। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय है, अपने इमोशंस पर कंट्रोल रहेगा। लव लाइफ के लिए थोड़ा नेगेटिव हो सकता है, मैरिड लाइफ के लिए समय अच्छा रहेगा। सेहत की जहाँ तक बात है, लिवर संबंधित रोग, डायबिटीज़ जिनको है बहुत ध्यान दें, और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम भी आपको बहुत तंग कर सकती है। उपाय क्या करना है, आपको महादेव पर थोड़ा सा शहद अर्पण करना है, यानी कि शिवलिंग पर, और फिर उनके सामने बैठकर आपको ओम नमः शिवाय का 108 बार जाप करना है। चलते हैं कैप्रिकॉन यानी कि मकर की तरफ। आपके लिए जो भाव सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है वो आपका तीसरा स्थान है, यानी कि पराक्रम स्थान, क्योंकि बृहस्पति वक्री बैठे हुए हैं, शनि की दृष्टि है जो वक्री चल रहे थे, और बुध 11 को वक्री हो जाएंगे। तो तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव तीसरे स्थान पर, पराक्रम के स्थान पर, साहस के स्थान पर, जो कि एक उपचय स्थान है, जो त्रिषडाय का प्रथम स्थान है, यानी कि जीवन में खुशियां ही आएंगी, जीवन आगे बढ़ेगा। ये वो स्थान है जो जीवन को आगे लेके जाता है। मैं कई बार बता चुका हूँ, उपचय स्थान का सबसे प्र-, प्रथम स्थान है, यानी कि उपचय स्थान यानी कि 3 6 10 11। तो यहाँ से इच्छा जागृत होती है कि क्या करना है, यहाँ से प्रेरणा मिलती है कि क्या करना है जीवन में। जिस व्यक्ति का यहाँ पे मंगल बैठ गया, यहाँ पे कोई क्रूर ग्रह बैठ गया, वो जीवन में आगे बढ़ता ही है। अब यहाँ पर तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है, यानी कि साहस भरपूर रहेगा और उस साहस के साथ धैर्य भी रहेगा। जब ये दोनों चीज़ें मिल जाती हैं तो व्यक्ति आगे बढ़ता है। अकेला साहस रहता है लेकिन धैर्य नहीं है, व्यक्ति आगे नहीं बढ़ पाएगा। धैर्य है लेकिन सही समय पर साहस नहीं है, व्यक्ति आगे नहीं बढ़ पाएगा। लेकिन दोनों मिल गए तभी व्यक्ति आगे बढ़ता है। और ये वो समय है जब आपको दोनों चीज़ों की प्राप्ति होगी, आप आगे बढ़ेंगे, रुकावटें जीवन की दूर होंगी। कोई प्रॉपर्टी का वाद विवाद चल रहा था वो सॉल्व हो सकता है।
क्योंकि ये स्थान, जैसा मैंने कहा, काम त्रिकोण का भी प्रथम स्थान है, यानी कि आपकी कई ऐसी इच्छाएं जो बहुत लंबे समय से पूरी नहीं हो रही थी वो पूरी हो जाएंगी। भाई बहनों से वाद विवाद चल रहे थे, भाई बहनों से लड़ाई झगड़े चल रहे थे, उन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए ये 20 दिन सबसे महत्वपूर्ण समय है। संघर्ष करना पड़ेगा। ये जो भाव होता है ये संघर्ष का भाव है, लेकिन क्योंकि इतने अच्छे योग हैं, तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है, तो संघर्ष करेंगे तो संघर्ष का अच्छा परिणाम भी आपको प्राप्त होगा। कोई गलत फहमी हो गई थी परिवार में या आप ही भ्रमित चल रहे थे जीवन में, वो भ्रम की स्थिति से निकलकर एक जीवन में क्लैरिटी आपके आ जाएगी। आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है ये जो तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है आपके तीसरे स्थान पर, जीवन आगे ही बढ़ेगा। लव लाइफ, मैरिड लाइफ पर इसका इम्पैक्ट पड़ सकता है, कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम आ सकती है। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए भी अच्छा है, क्योंकि सप्तम से नवम स्थान बहुत एक्टिवेट हो रहा है। लग्न से तीसरा है लेकिन सप्तम से नवम है। हाँ, जो जॉब करते हैं उनके कलीग्स बहुत प्रॉब्लम्स क्रिएट करेंगे, क्योंकि दसवें भाव से छठा भाव हो रहा है, तो यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। अदरवाइज तो ये अच्छा है, जीवन आगे बढ़ेगा। सेहत, थायराइड प्रॉब्लम आपको है तो बहुत दिक्कत हो सकती है। आपको उपाय क्या करना है, आपको शिवलिंग पर 11 बेलपत्र अर्पण करने हैं और इसके साथ ही आपको चंदन का तिलक लगाना है महादेव को, और उनके सामने बैठकर आपको शिव चालीसा का 2 बार पाठ करना है। चलते हैं कुंभ यानी कि एक्वेरियस की तरफ। आपके लिए आपका दूसरा स्थान यानी कि कुटुंब स्थान, धन स्थान, वाणी का स्थान सबसे ज़्यादा एक्टिवेट हो रहा है, क्योंकि वहाँ पर तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव होगा। बृहस्पति बैठे हुए थे, शनि महाराज की दृष्टि है और बुध वक्री हो जाएंगे 11 को, तो तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है। अब ये क्योंकि एक अच्छा स्थान है, यहाँ पर वक्री ग्रह कभी-कभी अच्छा कभी-कभी बुरा दोनों ही प्रभाव देते हैं, तो इसी के बारे में बात करेंगे। अच्छा क्या हो सकता है? पैसा अचानक से आ सकता है, क्योंकि अष्टम में बैठे बुध की दृष्टि है और धन स्थान है। तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव है, यानी कि रुका हुआ पैसा आ सकता है, अचानक से पैसा आ सकता है। पैसे को कमाने को लेकर बहुत दृढ़ रहेंगे, संकल्पित रहेंगे, नए नए आइडियाज़ आएंगे, उन पर काम करेंगे, यानी कि धन के संबंध में तो ये 20 दिन अच्छे हैं। आपके कुटुंब में भी किसी को धन लाभ हो सकता है, यानी कि आपके घर में किसी और को धन लाभ हो सकता है। तो धन, मटेरियलिस्टिक चीज़ें, भौतिक जीवन, इसमें सब कुछ अच्छा है। लेकिन क्योंकि वाणी का स्थान है और तीन वक्री ग्रह जब देखेंगे तो वाणी में कड़वाहट तो नहीं कहूँगा, लेकिन ऐसे शब्द निकलेंगे मुंह से जो लोगों को समझ नहीं आएंगे, और जब समझ नहीं आएंगे तो अर्थ का अनर्थ हो सकता है। यही मैं कह सकता हूँ कि आप क्या बोलेंगे, लोग क्या समझेंगे, और वो एक मिसकम्युनिकेशन का चक्कर चलता रहेगा और आप बहुत परेशान रहेंगे। जैसा मैंने कहा, कुटुंब स्थान है तो घर में लाभ होगा, लेकिन वक्री ग्रहों का प्रभाव है तो घर में किसी की तबीयत भी अचानक से बिगड़ सकती है। तो मिला जुला सा प्रभाव दिख रहा है। मैरिड लाइफ पर इसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा, क्योंकि सप्तम से अष्टम भाव थोड़ा इम्पैक्ट हो रहा है ज़्यादा ही, यानी कि मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स आ सकती है और आपके लाइफ पार्टनर की तबीयत भी बिगड़ सकती है। जहाँ तक लव लाइफ की बात है, यहाँ पे चीज़ें इतनी इफेक्ट नहीं करेंगी। स्टूडेंट्स के लिए मिला जुला सा प्रभाव रहेगा। स्टूडेंट्स के लिए कभी तो इसमें अच्छा समय आएगा, अचानक से कुछ लाभ हो सकता है, लेकिन major of majority of the time आप अपने आप को बहुत लो फील करेंगे और इसके कारण स्टडीज़ पर ज़्यादा ध्यान नहीं रहेगा। जहाँ तक सेहत की बात है, आँखों के रोग बहुत तंग करेंगे, आँखों में जलन हो सकती है और इसके साथ ही यदि आपको डायबिटीज़ है तो अपने खाने पीने का बहुत ध्यान रखिएगा। उपाय क्या करना है आपको, शिवलिंग पर पंचामृत से अभिषेक करना है, उसके बाद गंगा जल से अभिषेक करना है और शिवलिंग के सामने बैठकर आपको ओम नीलकंठाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। चलते हैं पाइसेस यानी कि मीन की तरफ। अब आपका तो प्रथम स्थान ही इफेक्ट हो रहा है, क्योंकि meen Rashi पे ही सबसे ज़्यादा प्रभाव तीन वक्री ग्रहों का होगा इन 20 दिनों के लिए। बृहस्पति ऑलरेडी वक्री चल रहे थे आपके लग्न में या राशि में। शनिदेव इनकी तीसरी दृष्टि बनी रहेगी, ये वक्री हैं, और बुध वक्री हो जाएंगे, यानी कि तीन वक्री ग्रहों का प्रभाव लग्न पर या प्रथम स्थान पर, लग्न आप हैं, यानी कि आपके जीवन में अचानक से सकारात्मक बदलाव आ जाएंगे। ऐसे बदलाव जो आपने भी नहीं सोचे होंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे इच्छा से भी ज़्यादा हमें कुछ प्राप्त हो जाता है और ये समय आपके लिए कुछ ऐसा ही दिख रहा है। सबसे पहले तो दो ऐसे ग्रह जो पंच महापुरुष योग बना रहे हैं, उनका प्रभाव है लग्न पर। बृहस्पति हंस नाम का महापुरुष योग बना रहे हैं, लग्न में बैठे हैं। बुध भद्र नाम का महापुरुष योग बना रहे हैं, सप्तम में बैठकर लग्न को देख रहे हैं, यानी कि दो महापुरुष योगों का प्रभाव लग्न पर। शनिदेव लाभ स्थान में बैठे हैं, लाभ स्थान के स्वामी हैं, वक्री हैं, लग्न पर देख रहे हैं। मतलब क्या है कि ऐसी इच्छाएं जो बहुत लंबे समय से चल रही थी, यानी कि पूरी होते होते रह जाती थी, या ऐसी इच्छाएं जो दब चुकी थी, वो इच्छाएं आपकी इस 20 दिनों के समय में पूरी हो सकती हैं। आपके अटक रहे काम प्राप्त हो सक बन सकते हैं, आपको बहुत कुछ प्राप्त होगा, लाभ हो, नाम हो, मान सम्मान हो, सब कुछ प्राप्त हो सकता है। तो आपके लिए तो ये जो तीन वक्री ग्रहों की तिकड़ी है, यह आपको बहुत अच्छा प्रभाव देने वाली है। जीवन में बहुत सकारात्मक बदलाव आएंगे, जैसे मैंने शुरू में ही कहा था, इस समय का आपको लाभ उठाना है। वक्री ग्रहों को हमेशा नेगेटिव नहीं मानना चाहिए, पावरफुल होते हैं। पॉजिटिव नेगेटिव अलग चीज़ है, लेकिन पावरफुल होते हैं और जितने पावरफुल आपके लिए हैं कि आप पर अच्छा ही कोई प्रभाव देने वाले हैं। क्योंकि शनिदेव बारहवें स्थान के भी स्वामी हैं और मैं बता चुका हूं कई बार, पाइसेस या मीन बाहर से संबंधित कुछ काम करते ही हैं यूजुअली। तो जो लोग एमएनसी आदि में काम करते हैं उनके लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। शादी के योग बन रहे हैं क्योंकि लग्न में बैठे बृहस्पति सप्तम पर भी दृष्टि डाल रहे हैं और एक तरह से शादी के भी योग ये बहुत अच्छे बन रहे हैं। तो मीन के लिए तो ये 20 दिन के समय एक बहुत ही स्वर्णिम अवसर है अपने जीवन को आगे लेके जाने के लिए, अपने जीवन को एक लय देने के लिए, अपने जीवन को एक डायरेक्शन देने के लिए। यकीन मानिए कि इस 20 दिन के समय का आपने उपयोग किया तो आपको कुछ बहुत ही अच्छा प्राप्त हो सकता है। जैसा मैंने कहा, out of the blue, out of expectations, जो आपने सोचा भी नहीं होता होगा वैसी चीज़ें आपको प्राप्त हो सकती हैं, लेकिन प्रयास करने हैं। लव लाइफ, मैरिड लाइफ पर कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं रहेगा। हाँ, मैरिड लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी क्योंकि आप ध्यान नहीं दे पाएंगे अपनी शादीशुदा जीवन की तरफ। स्टूडेंट्स के लिए समय अच्छा है, भाग्य का साथ मिलेगा और बुद्धिमत्ता का भी बहुत अच्छा उपयोग कर पाएंगे। एक बहुत ही अच्छी चीज़ मुझे ये दिख रही है कि जिन मीन लग्न या राशि के जातकों की सेहत बिगड़ रही थी, सेहत अच्छी नहीं चल रही थी, उनके लिए अचानक से सेहत से संबंधित कुछ अच्छा हो सकता है और अपनी आप अपनी सेहत को लेकर भी बहुत जागरूक हो जाएंगे। लेकिन यदि कोई डिजीज़ तंग कर सकती है वो होगी स्लीप डिसऑर्डर्स और सर से संबंधित प्रॉब्लम, ये सब आपको तंग करेगा। उपाय, 21 बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पण करें और उसके बाद शिवलिंग का आपको पंचामृत से अभिषेक करना है और उसके बाद आपको ओम महादेवाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। ये कर लीजिएगा, आपके लिए 20 दिन बहुत अच्छे जाने वाले हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।